नमस्कार, स्वागत है आप सभी का। आप देख रहे हैं प्रधानमंत्री विद्या चैनल और NCERT OFFICIAL. मैं हूं धर्मेंद्र सिंह। लैंग्वेज संस्कृत का ये सेशन बहुत ही महत्वपूर्ण कक्षा नौ के विद्यार्थियों के लिए, और आप सभी को विदित होगा कि संस्कृत भाषा की अगर व्याकरण की हम बात कर रहे हैं तो फिर संस्कृत भाषा में जो तीन लिंग हैं उन पर भी हम चर्चा करते हैं, मसलन पुल्लिंग, स्त्रीलिंग और नपुंसकलिंग। इन शब्दों की पहचान किस तरीके से हो, मसलन एक साथ दिए हुए हैं उनको कैसे पहचानें, कौन सा पुल्लिंग है, कौन सा स्त्रीलिंग और कौन सा नपुंसकलिंग। चलिए इसी पर हम चर्चा करेंगे। स्टूडियो में हमारे साथ जुड़े हैं डॉक्टर वेद प्रकाश मिश्रा जी। बहुत बहुत स्वागत है डॉक्टर साहब।
जी धन्यवाद सर।
और ये जो तीन लिंग हैं संस्कृत भाषा में, ये अनवरत ही चलते रहते हैं, इनका आज मर्म समझ लेते हैं।
हाँ हाँ जी। आ, लिंग के विषय में आ, ये समझ लेना चाहिए कि ये भाषा के स्तर पे अलग-अलग रूपों में होते हैं।
जी।
मतलब इसे हम लोक व्यवहार में जो जोड़ते हैं उससे अलग हट करके जब सोचते हैं तो शब्दों की एक पहचान है।
हम्म हम्म।
लिंग का तात्पर्य है कि ये शब्दों की पहचान है जिससे हम ये पहचान पाते हैं कि ये शब्द पुरुष को कह रहा है या किसी स्त्री का बोधक है या किसी नपुंसक, एक गिने चुने शब्द होते हैं या गिने चुने वस्तुएँ होती हैं जो उस श्रेणी में आते हैं।
हम्म।
अगर हम भाषा के स्तर पे देखें लोक व्यवहार में, तो ये यहाँ पे संस्कृत भाषा की अगर केवल चर्चा करें तो तीन लिंग को हम देख रहे हैं, पुल्लिंग, स्त्रीलिंग और नपुंसकलिंग शब्दों को, है ना।
हम्म हम्म। जी जी।
इनके और भेद जब करेंगे, स्वर और व्यंजन, इनसे तो सभी परिचित होते हैं।
जी।
तो स्वर जो शब्द हैं अगर वो अंत में है, जैसे छोटा आ बड़ा आ, तो अगर छोटा आ अंत में है जैसे बालक, तो का के बाद में छोटा आ सुनाई पड़ता है।
हम्म। हम्म।
इसी तरह हरि, उसमें ई सुनाई पड़ता है। तो ऐसे स्वरांत शब्द माने जाते हैं, माने स्वर है अंत में जिसके, वो शब्द स्वरांत शब्द होंगे। इसी तरह व्यंजनांत शब्द होते हैं जो व्यंजन अंत में रहे, जैसे का अंत में है, ख अंत में है, ग अंत में है, इस तरह के जो शब्द होंगे वो व्यंजनांत।
हम्म।
तो स्वरांत शब्द होंगे, सभी स्वरों को अगर हम लें तो ग्यारह प्रकार का हम आ, शब्द देख पाएँगे।
हम्म।
और एक चीज़ ये ध्यान रखें कि स्वरांत का जो एरो है ये तीनों से जुड़ा हुआ है, अर्थात हर प्रकार के स्वरांत शब्द पुल्लिंग होते हैं, ठीक है ना, और स्त्रीलिंग में भी पाए जाते हैं और नपुंसकलिंग में भी।
जी। जी। स्त्रीलिंग होते हैं।
इनका और अगर विभाजन करें तो एक चीज और हम समझ सकते हैं कि ये आ, कुछ शब्द होते हैं जो नियत लिंग होते हैं। नियत लिंग का तात्पर्य है निश्चित लिंग वाले।
हम्म,
वो अगर पुल्लिंग में व्यवहार होते हैं तो पुल्लिंग में ही व्यवहृत होते रहेंगे, कभी वो स्त्रीलिंग में नहीं देखे जाएंगे। जैसे रामः, रामः यह शब्द हर समय राम पुरुष का ही बोधक होगा, कभी स्त्रीत्व अर्थ को नहीं कहता है।
जी।
इसी तरह राधा, यह राधा शब्द है या सीता है, गीता है, ये शब्द नियत लिंग हैं, सदा स्त्रीत्व अर्थ को ही कहते हैं, अलग अर्थ को नहीं कहते। ऐसे ही जब ज्ञानम या पुष्पम, फलम, ये शब्द जो हैं ये नियत नपुंसक लिंग के शब्द होते हैं, जो कभी भी पुल्लिंग को या तो स्त्रीलिंग को नहीं कहते। तो तीन तो यह हो गए, लेकिन इनके अतिरिक्त एक और श्रेणी होती है शब्दों की जो अनियत लिंग होते हैं, माने वो तीनों लिंगों में जा सकते हैं। जैसे विशेषण शब्दों को हम बहुत अधिक देख सकते हैं। सुंदरः, सुंदर यह जो शब्द है एक विशेष पहचान के लिए प्रयोग होता है। तो पुल्लिंग में भी कोई बालक सुंदर है तो उसको हम क्या कहेंगे? सुंदरः बालकः। अब यहाँ पे यह सुंदर शब्द पुल्लिंग में देखा गया, लेकिन अगर कोई बालिका है वह सुंदर है तो उसे हम क्या कहेंगे? तो सुंदरः बालिका गलत होगा, नहीं कहेंगे, सुंदरी बालिका। तो यहाँ पे सुंदरः शब्द स्त्रीलिंग में चला गया और वह सुंदरी बन गया, तो सुंदरी बालिका। और अगर पुष्प है, बहुत सुंदर पुष्प है, तो उसे अगर वाक्य बनाएं तो सुंदरम पुष्पम, सुंदरम फलम। तो यह सुंदर एक ही शब्द है, लेकिन पुल्लिंग में भी, स्त्रीलिंग में भी और नपुंसक लिंग में भी विशेष्य के अनुसार बदलता जा रहा है, बदल रहा है। तो ये शब्द अनियत लिंग शब्द होते हैं जो अलग-अलग जगह प्रयोग होते हैं। और एक श्रेणी और शब्दों की होती है जो अ, किसी भी लिंग को नहीं कहते, ना तो वो पुल्लिंग होते हैं, ना स्त्रीलिंग होते हैं, ना नपुंसक लिंग। ऐसे शब्द अव्यय शब्द कहे जाते हैं। तो हम शब्दों की चार श्रेणी देख रहे थे, एक पुल्लिंग शब्द, दूसरा स्त्रीलिंग वाले शब्द, तीसरा नपुंसक लिंग वाले शब्द, और एक वो शब्द जो तीनों में प्रयोग होते हैं और अपना रूप बदल लेते हैं विशेष्य के अनुसार। और चौथी जो श्रेणी शब्दों की हमने देखी वो अव्यय शब्द थे, जो ना तो पुल्लिंग के रू-, आ, प्रयोग में अपना रूप बदलते हैं, ना स्त्रीलिंग शब्दों के साहचर्य से अपना रूप बदलते हैं, और ना ही नपुंसक लिंग शब्दों के साहचर्य सह, अ, में अपना रूप बदलते हैं। तो ये पांच श्रेणी में हमने शब्दों को रखा। अब अगर इनके, अ, अलग-अलग जो विस्तृत रूप हैं उनको हम देख, देखें अगर, तो पहले तो हमें यह समझ लेना चाहिए कि ये लिंग शब्द जो है कहता किस अर्थ को है। अगर अमरकोश को देखें या इनकी पहचान क्या है, हमने ये जो आज का शीर्षक लिया है कि संस्कृत भाषा में तीन लिंग, इनकी पहचान क्या होगी, हम कैसे पहचानेंगे कि ये शब्द स्त्रीलिंग वाला है, ये शब्द पुल्लिंग का है और ये शब्द नपुंसक लिंग का है। लोक भाषाओं में भी इस तरह तीनों विभाग नहीं होते। हिंदी भाषा में अगर देखें तो नपुंसक लिंग वाले शब्द नहीं होते, दो प्रकार के ही शब्द हैं, या तो स्त्रीलिंग वाले शब्द होंगे या तो पुल्लिंग वाले शब्द होंगे। हिंदी भाषा में नपुंसक लिंग शब्दों का विधान है ही नहीं, दो प्रकार के शब्द होते हैं। संस्कृत में तीन प्रकार के होते हैं। ऐसे ही उड़िया भाषा में अगर हम देखते हैं तो वहाँ पे लिंग का भेद ही नहीं है, वहाँ नथिंग वाला व्यवहार, अव्यय में जैसे हम समझ सकते हैं कि अलग व्यवहार रह जाता है, वहाँ लिंग का भान नहीं होता, वैसे ही वहाँ पर अतिरिक्त भान की आवश्यकता नहीं होती है, समान रह जाता है। लेकिन मराठी शब्दों में अगर देखेंगे तो वहाँ क्रिया में भी लिंग देखने को मिलता है, तीनों प्रकार के लिंग देखे जाते हैं, कर्म में भी देखे जाते हैं। तो ये भाषा के स्तर पर अलग-अलग देखने को मिलता है। इसीलिए शायद शब्दों के जो सबसे बड़े सूत्रधार हैं या शब्दों के शिल्पी हैं महर्षि पाणिनि, वह कहते हैं लिंगम अशिष्यम लोकाश्रयत्वात्। लिंगम अशिष्यम लोकाश्रयत्वात् इत्यस्य तात्पर्यम यत् लिंग विधायकम शास्त्रम न कर्तव्यम। लिंग विधायक शास्त्र करने की आवश्यकता नहीं, यद्यपि उन्होंने किया है। लिंगानुशासन एक आ, उनकी कृति है या लिंगानुशासन एक अध्याय है, चैप्टर है, जिसमें पुल्लिंग शब्द कौन होते हैं, स्त्रीलिंग वाले शब्द कौन होते हैं, कौन प्रत्यय जुड़ने के बाद शब्द पुल्लिंग बनता है, और एक सूत्र उदाहरण के रूप में मैं दिखाता हूं। जैसे कि घई जबंताह पुंसी, उन्होंने एक छोटा सा सूत्र दिया, घई जबंताह पुंसी, अर्थात घई, घई प्रत्यांत जो शब्द होगा, अच, अच प्रत्यांत जो शब्द होगा, और घई जबंताह, घई अच अप, अप प्रत्यांत जो शब्द होगा वो, तो तीन तरह के शब्द हुए, घई प्रत्यांत, अच प्रत्यांत और अप प्रत्यांत। तो घई जवंताह पुंसी इस सूत्र से द्योतित होता है कि घई प्रत्यय जिस शब्द से जुड़ा है, अप प्रत्यय जिस शब्द से जुड़ा है और अच प्रत्यय जिससे जुड़ा है, वो शब्द पुल्लिंग में प्रयोग होते हैं, है ना। इसी तरह मिन्यंतः कहते हैं, छोटा सा सूत्र मिन्यंतः। अब जो इसको नहीं पढ़ रहा है वो इससे कुछ नहीं समझेगा, लेकिन जब हम इसका अध्ययन करते हैं तो पता चलता है कि ये इस सूत्र का अर्थ क्या होगा। इसी तरह धी के लिए कहते हैं कि धी प्रत्यांत शब्द जो हैं वो पुल्लिंग में प्रयोग होते हैं, यद्यपि लोक में उसका अर्थ स्त्री समझ लेते हैं, जैसे निधि, हिंदी का शब्द है निधि, ये बालिकाओं का नाम होता है, लेकिन जब इसके विवेचन में हम जाते हैं तो निधि ही ये धी प्रत्यांत शब्द पुल्लिंग में होता है। संधि, विधि, तो ये धी प्रत्यांत जितने भी शब्द होंगे वो पुल्लिंग में प्रयोग होते हैं, लेकिन लोक में देखा जाता है कि ये किसी बालिका का नाम है, स्त्रीत्व को द्योतित कर रहा है। ऐसे ही महिमा शब्द है, महिमन, महिमा महिमानौ महिमानः, तो महिमा लोक में देखा जाता है कि ये बालिकाओं का नाम होता है, स्त्रीत्व को कह रहा है, लेकिन शब्द की विवेचना की दृष्टि से जब हम देखेंगे, सूत्र की दृष्टि से देखेंगे, शास्त्र की दृष्टि से देखेंगे, तो वह हमें पता चलेगा कि पुल्लिंग शब्द है। ऐसे शब्दों को हमें ध्यान रखना चाहिए जो अपवाद वाले शब्द हैं, जो लोक व्यवहार में अलग अर्थ में आ रहे हैं, शास्त्र उनको अलग अर्थ में कह रहे हैं, ऐसे शब्दों को ध्यान में रखना चाहिए, क्योंकि परीक्षा के लिए अधिक ऐसे ही शब्द प्रश्न बनते हैं कि ये शब्द किस लिंग में है, इसकी पहचान कीजिए। तो हम जो शब्दों के तीन लिंगों की चर्चा कर रहे थे, ये लिंग लीनम अर्थम गमयतीति लिंगम, अर्थात लीन जो अर्थ है, छुपा हुआ जो अर्थ है, उस अर्थ को बताने वाले जो चिन्ह हैं वो चिन्ह ही लिंग के लिए यहाँ प्रयोग किए गए हैं। जैसे अब नियत लिंग की हम चर्चा कर रहे थे कि ये पुल्लिंग है, ये स्त्रीलिंग है, ये नपुंसक लिंग है। हम शब्द की दृष्टि से भी चर्चा कर रहे थे कि स्वरांत भी हो सकता है, यह व्यंजनांत भी हो सकता है, और इसके द्वारा मात्र शब्दों की पहचान होती है, क्योंकि यह व्यापक शब्द है, अनेकार्थी शब्द है। लिंगम प्रमा, प्रमाण के लिए भी कहा जाता है। अत्र किम मानम, यहाँ पर मान क्या है, अर्थात प्रमाण क्या है, इसमें लिंग क्या है, अर्थात इस बात को मानने में प्रमाण हेतु क्या है, इसके लिए भी शब्द प्रयोग किया जाता है। हम आपको आज एक टेक्निक बताएंगे। आज टेक्नोलॉजी की दुनिया है, हम पढ़ने के लिए यूट्यूब का प्रयोग करते हैं, गूगल में बहुत सारी चीज़ें विकीपीडिया के माध्यम से पढ़ लेते हैं। संस्कृत में भी बहुत सारे ऐसे टूल्स बन चुके हैं, बहुत सारे ऐसे उपकरण हैं, साधन हैं, जिनकी सहायता से हम शब्दों की पहचान कर सकते हैं। उदाहरण के तौर पे अमरकोश है, ये प्ले स्टोर में भी हम डाउनलोड कर सकते हैं। अमरकोश अगर वहाँ लिखें तो एक ऐप आता है और उसको हम मोबाइल में अगर स्थापित कर लेते हैं, इंस्टॉल करने के बाद जिस शब्द को देखना है कि यह किस अर्थ को कह रहा है, ज़्यादा कुछ नहीं करना है, बस वही वहाँ टाइप करें देवनागरी में तो वह आ जाएगा कितने अर्थों में वह प्रयोग होता है, उसके अनेक अर्थ आएंगे और केवल ऐसे ही नहीं, उदाहरण के सहित अर्थ आएंगे कि यह शब्द कहाँ पर प्रयोग किया गया है, उसकी व्युत्पत्ति भी साथ में वहाँ लिखी होती है। तो हम यह भी एक उपकरणों के सहायता से शब्दों की पहचान कर सकते हैं।
दूसरा तरीका यह होता है जो आ, हम अपने मस्तिष्क में स्थापित करते हैं शब्दों को याद करके। जैसे अमरकोश शब्द है, एक ग्रंथ है, तो अमरकोश में शब्दों की या यूँ कहें पर्यायवाची शब्दों की एक बहुत बड़ी श्रृंखला है। पर्यायवाची शब्दों को याद करने के लिए अमरकोश जरूर पढ़ना चाहिए और याद करना चाहिए। उसमें शब्द हमें यह भी पता चल जाता है कि पुल्लिंग में है, स्त्रीलिंग में है अथवा नपुंसकलिंग में है, या यह यह भी पता चल जाएगा कि किस अर्थ में पुल्लिंग में होता है, किस अर्थ में नपुंसकलिंग में होता है। जैसे एक उदाहरण के तौर पे हम बताएँगे कि शब्द मात्र हलंत लग जाने से वह अलग अर्थ को कह देता है, या शकार के बदल जाने से, जैसे सकृत और शकृत का उदाहरण मिलता है, ये शकार के बदल जाने से अर्थ परिवर्तित हो जाता है। ऐसे ही तकार के बदल जाने से अंतिम वर्ण यदि हलंत होता है तो वह दूसरे अर्थ को कहता है, वही अजंत अगर विसर्ग से युक्त हो जाता है तो दूसरे अर्थ को कहता है। अर्थात एक पुल्लिंग शब्द होगा तो वह अर्थ भिन्न को कहेगा, नपुंसक लिंग का शब्द होगा तो भिन्न अर्थ को कहेगा। इसलिए शब्दों के प्रयोग करने से पहले वह किस लिंग का है, किस अर्थ को व्यक्त कर रहा है, यह जानना हमारे लिए अत्यंत आवश्यक हो जाता है। एक हम यहाँ पर श्रेणी देखेंगे शब्दों की, हमने विभाजन करके एक स्लाइड का निर्माण किया है। इस स्लाइड में ये देखेंगे कि अकारांत शब्द, इकारांत शब्द कैसे होंगे, इनको कैसे प्रयोग कर सकते हैं। जैसे ये अकारांत पुल्लिंग शब्द, स्वरांत हमने यहाँ रखा था, पीछे देखा था, उसमें स्वरांत में सबसे पहले आ आता है।
जी जी।
यहाँ आप इस क्रम में पढ़ेंगे तो आ, बड़ा आ, छोटी ई, बड़ी ई, इस क्रम में यहाँ नीचे तक आ रहा है।
जी।
अकारांत से घबराना नहीं है, ये अकारांत का अर्थ है अकार है अंत में जिसके, वह अकारांत कहा जाएगा। आकारांत का अर्थ है बड़ा आ है अंत में जिसके, वह आकारांत शब्द कहा जाएगा। ऐसे ही पुल्लिंग शब्दाह का तात्पर्य होगा कि वह इस प्रकार का पुल्लिंग शब्द, जैसे अकारांत पुल्लिंग शब्दाह अर्थात ह्रस्व आकार है अंत में जिसके, ऐसे पुल्लिंग अर्थ को कहने वाला, पुरुष को कहने वाला शब्द, जैसे बालक, बालक का बालकः, घटः, खगः, सर्पः, इस तरह से लाखों शब्द होंगे जो पुल्लिंग अर्थ को कहते हैं। वहाँ पे पुंसत्व का भान होता है और वो ह्रस्व आकार अंत वाले शब्द होंगे, वो सब एक समान अर्थ को कहते हैं। इसी तरह दीर्घ आकार हो अंत में जिसके, ऐसा पुल्लिंग शब्द जैसे विश्वपा, विश्वम पातीति विश्वपा, अर्थात विश्व की जो रक्षा करता है वह विश्वपा होता है, अर्थात श्री हरि विष्णु। इसी तरह गृहम पातीति गृहपा, घर की जो रक्षा करता है, घर की रखवाली के लिए हम जिसे प्रयोग करते हैं वह घर की रक्षा करने वाला। हाहा एक गंधर्व जाति है, उसके लिए शास्त्रों में प्रयोग किया गया। तो यहाँ देखेंगे कि अंतिम अंतिम वाले जो शब्द हैं वो बड़े आ वाले हैं, इसलिए इन्हें आकारांत पुल्लिंग शब्द कहते हैं, क्योंकि इससे पुरुष का ही बोध होता है। ऐसे ही इकारांत शब्द है, अंत में ह्रस्व इकार होगा और वह पुल्लिंग अर्थ को कहेगा, जैसे हरिहि, कपिहि, सखिहि, सखा सखायो, सखी शब्द है, सखा सखायो रूप होता है, पति पति ही। अब यहाँ देखेंगे कि इन शब्दों के अंत में ह्रस्व इकार सुनाई पड़ रहा है, ऐसे शब्द ह्रस्व इकारांत पुल्लिंग शब्द कहे जाते हैं। इस तरह के और भी बहुत सारे शब्द होंगे जिन्हें हम देख सकते हैं अमरकोश की सहायता से अथवा मोबाइल में ऐप इंस्टॉल करके, और भी बहुत साधारण साधन हैं जिनकी सहायता से हम इन शब्दों की पहचान कर सकते हैं। इकारांत शब्द हैं दीर्घ इकारांत शब्दों की श्रेणी में, जैसे सुखी, सुती, सुतम अस्यास्तीति सुती, बहुश्रेयसी, सुधी, सुष्टु ध्यायतीति सुधी, सुंदर बुद्धि वाला। तो सुधी, सुध्य इत्यादि रूपों की चर्चा अभी हम नहीं करेंगे, आ, अगली कक्षा जब हम लेंगे तो इसके इन शब्दों के रूपों की चर्चा करेंगे कि यह शब्दों का विस्तार कैसे होता है। उकारांत शब्द पुल्लिंग जो है, शंभुः, गुरुः, साधुः, शिशुः, अणुः, सेतुः, ये सभी शब्द, ये इनके साथ साथ अन्य शब्दों की जो श्रेणी होगी, इसीलिए यहाँ आदयः कह दिया गया है कि इन्हीं के समान और भी शब्द हैं जो पुल्लिंग में ही और ह्रस्व इकारांत या दीर्घ इकारांत के रूप में प्रयोग होते हैं। दीर्घ उकारांत शब्द को हम देखें तो स्वम स्वभू शब्द है, स्वयं भवतीति स्वभू, या वर्षाभू, वर्षाभू का अर्थ मेढक होता है, वर्षायाम भवतीति वर्षाभू। खलपू शब्द खलम पुनातीति खलपू, स्वयंभू ब्रह्मा के लिए प्रयोग होता है, स्वयं भवतीति स्वयंभू, अर्थात जो अपने आप होता है, जिसे कोई पैदा करने वाला नहीं है, अपने आप ही वह प्रकट होता है, वह स्वयंभू होता है। इसी तरह ऋकारांत पुल्लिंग शब्दों में धात्री शब्द है, धाता धातारौ धातारः, कर्तृ शब्द कर्ता कर्तारौ कर्तारः, पितृ शब्द है पिता पितरौ पितरः, ये इसके रूप होते हैं।
एकारांत शब्द, ऐकारांत शब्द, ओकारांत, और ये ग्यारह प्रकार के हमने स्वरांत शब्दों को देखा।
जी।
ये इतनी ही श्रेणी नहीं है, हमने सबसे पहले कहा था कि ये शब्द लाखों की संख्या में चले जाएंगे और ह्रस्व आकारांत, दीर्घ आकारांत, ह्रस्व इकारांत के रूप में हम इन्हें पढ़ते जाएंगे। फिर भी ये शब्दों की श्रेणी समाप्त नहीं होगी, शब्दों की श्रृंखला बढ़ती ही रहती है।
जी।
पुल्लिंग शब्दों को हमने देखा, इसी तरह स्त्रीलिंग वाले शब्द भी हम देख सकते हैं।
जी जी।
ह्रस्व आकारांत स्त्रीलिंग वाले शब्दों का अभाव होता है, उनके लिए प्रत्यय जो जुड़ते हैं उन प्रत्ययों की चर्चा हम कभी अगली कक्षा में करेंगे। आकारांत स्त्रीलिंग शब्द जैसे गीता शब्द होता है, बड़ा आ सुनाई पड़ता ही है। ह्रस्व आकार वाले लोक भाषा में कुछ शब्द मिल सकते हैं, जैसे पंजाब वाले बेल्ट में हम पंजाबी शब्दों को देखते हैं, वहाँ पर शब्दों की पहचान के लिए जैसे कोई भी शब्द लें, हरविंदर या परमीत शब्द लेते हैं, यह परमीत लड़की का भी नाम हो सकता है और लड़के का भी नाम हो सकता है। और वहाँ सिंह और कौर की एक पहचान होती है जो स्त्रीत्व और पुंसत्व को द्योतित करती है। तो वहाँ ये नहीं नियम लागू होता है, लोक भाषाओं के लिए ये नियम लागू नहीं होता। अधिकतर लोक भाषाओं में भी ये दीर्घ आ शब्दों के बाद जुड़ जाता है, जैसे गीता, राधा, रमा, सीता, बालिका, चटका, ये शब्द। तो दीर्घ आकार को जोड़ करके या आ प्रत्यय को जोड़ करके, और संस्कृत में जब नियमों में जाएं तो टाप डाप प्रत्यय होते हैं, उनका केवल आ ही शेष रहता है, इसलिए हम आ प्रत्यय को समझ सकते हैं यहाँ। तो ये आ को जोड़ करके हम स्त्री लिंग वाले शब्दों का व्यवहार करते हैं। ऐसे ही ह्रस्व इकारांत शब्दों की श्रेणी हम देख रहे थे स्लाइड में। दीर्घ इकारांत शब्द हैं, जैसे मति ही, गति ही, इष्टि ही, उन्नति ही, अवन्नति ही, कांति ही, ये शब्द हैं। नदी, कुमारी, उर्वी, जननी, ये दीर्घ इकारांत शब्द हैं जो स्त्रीलिंग वाले शब्द हैं। ऐसे ही ह्रस्व उकारांत धेनुः, रज्जुः, रज्जु अर्थात रस्सी होता है, धेनुः गाय के लिए प्रयोग है।
हम्म हम्म।
और रेणुः धूल, तनुः शरीर के लिए प्रयोग होता है, स्नायुः नसों नस के लिए प्रयोग होता है जो नाड़ी नाड़ियाँ होती हैं। ऐसे ही उका दीर्घ उकारांत शब्द वधु, चमु, तनु, प्रसूः, श्मश्रुः, भ्रूः, ये जो शब्दों की श्रेणी देख रहे हैं ये सभी स्त्रीलिंग वाले शब्द हैं। ऐसे ही नपुंसक लिंग वाले शब्दों को अगर हम देखेंगे, स्वरांत शब्द यहाँ ये विशेषण दिया हुआ है, तो यह जरूर ध्यान देंगे कि ये अंत में सुनाई पड़ रहे हैं।
जी जी जी।
जैसे फलम है, फल शब्द है, अंत में ह्रस्व आ अर्थात छोटा आ सुनाई पड़ता है। पुष्प शब्द है, इसमें भी छोटा आ ही सुनाई पड़ता है। धन है, ज्ञान है, वन है, तो ये सभी स्वरांत ह्रस्व आकारांत शब्द होते हैं। इसी तरह दीर्घ आकारांत शब्द स्त्रीपा शब्द है, नपुंसक लिंग में स्त्रीपम ऐसा व्यवहार होगा। ह्रस्व इकारांत शब्द है, वारी अस्थि, अस्थि माने हड्डी होता है, वारी माने जल, दधि शब्द दही के लिए प्रयोग होता है। शक्ति और अक्षी शब्द है, शक्ति जंघे के लिए प्रयोग होता है, अक्षी शब्द आंख के लिए प्रयोग होता है। तो ये जो शब्द हैं ये नपुंसक लिंग वाले ह्रस्व इकारांत शब्द हैं। फिर दीर्घ इकारांत शब्दों की ये श्रेणी है। सुधि का जब रूप बनेगा तो ह्रस्व हो जाता है, इसलिए सुधि और प्रधि इत्यादि होते हैं। हम उन प्रक्रिया में नहीं जाएंगे, सिर्फ यहाँ पर शब्दों की पहचान, कुछ शब्दों की पहचान देख रहे हैं। ह्रस्व उकारांत शब्द जो मधु, अंबु, तालु, वस्तु, अश्रु, तो अश्रु, अश्रुणी, अश्रुणी, वस्तु, वस्तुनि, वस्तूनि, तालु, तालुनि, तालुनि, अंबु, अंबुनि, अंबुनि, मधु, मधुनि, मधुनि, ऐसे इनके शब्दों के रूप भी होते रहते हैं। ऐसे ही उकारांत, ऋकारांत, ऐकारांत, ओकारांत, इन शब्दों को भी हम समझ सकते हैं। अब यहाँ पर ध्यान देने वाली जो बात है, हम आज केवल स्वरांत शब्दों को ही पढ़ रहे हैं, व्यंजनांत शब्दों को नहीं देखेंगे। जैसे स्वर अंत में देख करके हमने शब्दों की पहचान की और एक श्रृंखला देखी कि छोटा आ, बड़ा आ, छोटी ई, बड़ी ई, ये अंत में होते हैं और किस प्रकार से पुल्लिंग में शब्द व्यवहृत होते हैं, स्त्रीलिंग में शब्द का, शब्दों का व्यवहार होता है, नपुंसक लिंग शब्दों, शब्दों का व्यवहार नपुंसक लिंग में होता है। ऐसे ही व्यंजनांत जो शब्द होते हैं उन व्यंजनांत शब्दों की भी एक श्रृंखला है, कुछ नियम हैं जिन नियमों के तहत शब्दों का तीनों लिंगों में प्रयोग होता है।
बिल्कुल, चलिए, तो ये जो यात्रा रही बड़ी दिलचस्प सी रही, बड़ी इन्वोकिंग यानी प्रेरक भी थी। आपको काफ़ी कुछ सूचना यहाँ पर मिली है। अगर आपको तब भी समझ नहीं आया तो ये लिंक आप दोबारा से देख सकते हैं, NCERT OFFICIAL पर अवेलेबल है। फिर से आप पढ़ेंगे तो आपकी जो ज्ञान की समझ है वो भी दोबारा से विकसित हो जाएगी। और मैंने भी खैर काफ़ी चीज़ें यहाँ पर सीखी हैं, पूर्व का जो ज्ञान था वो लग रहा है फिर से दोबारा से यहाँ पर आ गया और भी अच्छे तरीके से समझने में आपको सफलता हासिल होगी।
जी जी।
तो ऐसे ही आप PMeVIDYA के जो कार्यक्रम है उनके साथ आप जुड़े रहें, देखते रहें। फिलहाल इस कार्यक्रम को मैं यहीं पर रुकना होगा। वेद प्रकाश जी, बहुत बहुत शुक्रिया आप स्टूडियो आए और इतनी महत्वपूर्ण बातें हमारे कक्षा नौ के विद्यार्थियों के लिए आपने बताई, उसके लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।
जी धन्यवाद। धन्यवाद।
अगला जो सेशन है वो है साइंस का कक्षा नौ के विद्यार्थियों के लिए, जहां पर हम जानेंगे टिश्यूज़ के बारे में। छोटे से ब्रेक के बाद बने रहिए मेरे साथ।